दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों के लिए top four smartphone under thirty thousand के सिलेक्ट किए हैं। इस टाइम पर पता है आपको फ्लिपकार्ट पर, अमेजोन पर, दोनों पर ये स्मार्टफोन आपको काफ़ी तगड़े डिस्काउंट पर देखने को मिल जाएंगे because cell चालू है। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने top four smartphone research analyse review करने के बाद सेलेक्ट किए हैं, जिनके अंदर आपको एकदम टॉप नॉच लेवल के फीचर्स देखने को मिलेंगे। Curved Display पैनल ऑफर किया गया है, साथ ही टॉप नॉच लेवल का कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा विद OIS। एंड यहाँ पर आपको बिग बैटरी के साथ फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट देखने को मिलेगी एंड पावरफुल प्रोसेसर दिया गया है। विदाउट टाइम वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। दोस्तों, इस लिस्ट का फर्स्ट स्मार्टफोन रहता है Realme GT 2 Pro। ये स्मार्टफोन तीस हज़ार रुपये का आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको LTPO two AMOLED six point seven inches का डिस्प्ले पैनल देखने को मिलता है, फ्लैट, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है और इसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन देखने को मिलती है। हालांकि ये स्मार्टफोन थोड़ा ओल्ड हो चुका है, लेकिन परफॉर्मेंस इसमें आपको इस प्राइस पॉइंट पर टॉप नॉच लेवल की देखने को मिलती है, बिकॉज इसमें Qualcomm Snapdragon eight Gen one देखने को मिलता है प्रोसेसर, जो कि आपको लाइक 45,000 या फिर 50,000 के प्राइस पॉइंट पर देखने को मिलता है। 4 नैनोमीटर के साथ आता है, एंड्रॉइड वर्जन 12 पर आता है ये आउट ऑफ द बॉक्स, जो कि अपग्रेडेबल एंड्रॉइड 13 है और ये Realme UI 4.0 पर रन करता है। Eight G B RAM, one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है, U F S three point one type की स्टोरेज है, रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 50 मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, 50 ही मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, 3 मेगा पिक्सल का आपको माइक्रोस्कोप दिया गया है। डुअल एलईडी फ्लैश लाइट के साथ आप फ्रंट से और रियर से दोनों से आप फोर के में वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं। आप रियर कैमरे से eight K twenty four F P S में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, फोर के में thirty F P S plus sixty F P S तक में कर सकते हैं। फ्रंट से ten eighty P by thirty F P S में रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में थर्टी टू मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं इस स्मार्टफोन के अंदर, ओ टी जी सपोर्ट करता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ स्मार्टफोन के अंदर आपको सिक्सटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है। यहाँ पर आपको 4 कलर स्कीम दी गई है। एंड दोस्तों, स्मार्टफोन का अंतुतु स्कोर 10 लाख के अराउंड जाता है, तो परफॉर्मेंस वाइज ये स्मार्टफोन नेक्स्ट लेवल है, नो डाउट। दोस्तों, यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी परफॉर्मेंस। ओके दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको 189 ग्राम का वेट और 8.2 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो इस प्राइस पॉइंट पर ये स्मार्टफोन बेटर वैल्यू मनी है और यहाँ पर आपको डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, जो कि आप ऑफिशियल वीडियो में देख पा रहे होगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है ओप्पो रेनो 10। इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको Curved Display पैनल देखने को मिलता है, अंडर 30,000 के आ जाता है। यहाँ पर आपको AMOLED 6.7 इंचेस का डिस्प्ले पैनल देखने को मिलता है कर्व्ड, जिसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। Asahi glass A G C D T star two की प्रोटेक्शन ऑफर की गई है। मीडियाटेक की तरफ से इसमें आपको डायमेंसिटी 7050 प्रोसेसर दिया गया है, 6 नैनोमीटर के साथ आता है, एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट 13 पर बेस्ड है और ये स्मार्टफोन कलर OS 13.1 पर रन करता है। Eight G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है, U F S two point two type की स्टोरेज है, सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, थर्टी टू मेगा पिक्सल का टेलीफोटो लेंस है और एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड है।
Four K thirty F P S में रियर कैमरे से मैक्स वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। थर्टी टू मेगा पिक्सल का फ्रंट में आपको सेल्फी स्नैपर दिया गया है। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, ओ टी जी सपोर्ट करता है। Under display fingerprint sensor offer किया गया है। फाइव थाउजेंड की बिग लाइक बिग बैटरी आपको ऑफर की गई है with sixty watt fast charging के साथ। ओके, यहाँ पर दो कलर स्कीम देखने को मिलेंगी जो कि आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हो। एंड बात करते हैं स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो बैक में आपको ग्लास पैनल देखने को मिलता है, फ्रेम प्लास्टिक का दिया गया है, ग्लास की प्रोडक्शन ऑलरेडी बता दी आपको डिस्प्ले के अंदर देखने को मिलती है। 185 ग्राम का वेट है और 8 एम एम की थिकनेस है। Oppo Reno 10 like Reno series का लेटेस्ट स्मार्टफोन है, डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो इसको भी। ओके, ये भी वैल्यू फॉर मनी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में जो कि रहता है इस लिस्ट का थर्ड, वीवो वी ट्वेंटी सेवन। यहाँ पर आपको स्लिमेस्ट डिज़ाइन देखने को मिलेगा, overall premium in hand feel देखने को मिलेगी। एमोलेड 6.78 इंचेस का Curved Display पैनल ऑफर किया गया है, थर्टी थाउजेंड के अंडर आता है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आपको डिस्प्ले के अंदर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर मीडियाटेक की तरफ से आपको डायमेंसिटी 7200 प्रोसेसर देखने को मिलता है, फाइव जी लेटेस्ट फोर नैनोमीटर के साथ आता है और एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन पर बेस्ड है लेटेस्ट। फनटच थर्टीन पर ये स्मार्टफोन रन करता है। Eight G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, पचास मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगा पिक्सल का macro lens, ring LED flash light के साथ आप four K thirty F P S plus sixty F P S में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में आपको फिफ्टी मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा with dual LED flash light के साथ। और यहाँ पर आपको फोर के थर्टी एफ पी एस में एंड सिक्सटी एफ पी एस में इस स्मार्टफोन के अंदर आप फ्रंट से भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं फोर के में। लाइक रियर कैमरे से और फ्रंट कैमरे से दोनों से ही आप फोर के में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड बात करें अदर फीचर्स के बारे में तो दोस्तों ये स्मार्टफोन ओ टी जी सपोर्ट करता है। यहाँ पर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। 4600 एम एच की बैटरी के साथ इसमें 66 वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है और इसमें आपको फोर कलर स्कीम देखने को मिल जाएंगी। साथ ही दोस्तों इस स्मार्टफोन का अंतुतु स्कोर जाता है सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड, जो कि काफ़ी अच्छा है। एंड इस स्मार्टफोन के अंदर आपको फोर कलर स्कीम देखने को मिल जाएंगी। दोस्तों मैं आपको बता दूं बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो इस स्मार्टफोन के बैक में आपको कलर चेंजिंग बैक पैनल देखने को मिलता है जो कि काफ़ी यूनिक है। 180 ग्राम को वेट दिया गया है, 7.4 एम एम की थिकनेस दी गई है। इसको भी डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हैं, वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है और काफ़ी अच्छा आपको इन हैंड फील देखने को मिलता है। ओके, बाकी बात करते हैं अदर स्मार्टफोन के बारे में जो कि रहता है दोस्तों इस लिस्ट का fourth and last smartphone Realme eleven pro plus five G. यहाँ पर आपको Curved Display पैनल दिया गया है, डिज़ाइन आप देख सकते हैं जो कि आपको पसंद आ भी सकती है और नहीं भी आ सकती है। एमोलेड 6.7 इंच का आपको Curved Display पैनल दिया गया है विद 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। यहाँ पर मीडियाटेक की तरफ से आता है प्रोसेसर डायमेंसिटी 7050 6 नैनोमीटर के साथ आता है और एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट 13 पर बेस्ड है। रियलमी यूआई 4.0 पर रन करता है। Eight G B RAM two fifty six G B का आपको बेस वेरिएंट देखने को मिलता है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, मेन प्राइमरी कैमरा 200 मेगापिक्सल का है और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस दिया गया है। फोर के थर्टी एफ पी एस में आप मैक्स वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं रियर कैमरे से। फ्रंट में आपको थर्टी टू मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, 5000 थाउज़ेंड एम एच की बिग बैटरी के साथ आपको 100 वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी दी गई है और इसमें आपको तीन प्रीमियम कलर स्कीम देखने को मिलती हैं। सिक्स लाख के अराउंड स्मार्टफोन का अंतुतु स्कोर जाता है। एंड बात करें स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो यहाँ पर आपको बैक और फ्रेम दोनों ही प्लास्टिक के देखने को मिलते हैं। 183 ग्राम का वेट है, 8.2 mm की थिकनेस है। स्मार्टफोन के बैक और लाइक फ्रेम दोनों ही आपको प्लास्टिक के देखने को मिलते हैं, लेकिन बैक में आपको लेदर की फिनिशिंग दी गई है जो कि आपको पसंद आ भी सकती है और नहीं भी आ सकती है। बाकी दोस्तों ये चारों स्मार्टफोन प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से बेटर वैल्यू फॉर मनी है। आप अपनी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग इनमें से किसी स्मार्टफोन को भी बाय कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना। आप हमारे चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली और एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए bye bye and take care.